नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? हम एक बार फिर से हाजिर हैं एक नई वीडियो के साथ और आपका स्वागत है हमारे इस YouTube चैनल पे। दोस्तों, कल शाम को permanent government school teachers recruitment से जुड़ा हुआ एक नया नोटिफिकेशन जारी किया गया है। स्कूल शिक्षकों की भर्ती आई है। ऑल ओवर इंडिया लेवल से कैंडिडेट इन पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। हाँ जी दोस्तों, ऑल ओवर इंडिया से कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। लोक सेवा आयोग की तरफ से नोटिफिकेशन जारी किया गया है। मिनिमम आयु इनके लिए 21 साल निर्धारित की गई है, मैक्सिमम 40 साल है अनरिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट्स के लिए। अपर एज लिमिट में कैटेगरी के अकॉर्डिंग आपको छूट भी मिल जाएगी। ऑनलाइन आवेदन करना होगा और ऑनलाइन आवेदन करने की जो अंतिम तिथि है वो है 14/6/2022। तो दोस्तों, इस recruitment से जुड़ी हुई सारी जानकारी बिल्कुल विस्तार से इनके ऑफिशियल डिटेल्ड नोटिफिकेशन के माध्यम से हम आपको इस वीडियो में प्रोवाइड कराने जा रहे हैं। आप वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक जरूर से जरूर देखिएगा और ऑल ओवर इंडिया लेवल से teachers recruitment से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो ठीक है दोस्तों, अब शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो। सबसे पहले हम देखेंगे इनकी ऑफिशियल वेबसाइट और ऑफिशियल वेबसाइट पे कहाँ नोटिफिकेशन अवेलेबल है वहाँ से नोटिफिकेशन डाउनलोड करके और उसके माध्यम से बाकी की जानकारी आपको प्रोवाइड कराएंगे। मैं एक बार फिर से आपको बता देता हूँ, ऑल ओवर इंडिया चाहे आप किसी भी राज्य से हों, इन पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं और नई recruitment है। ये देखिए दोस्तों, राजस्थान लोक सेवा आयोग, Rajasthan Public Service Commission की तरफ से teachers recruitment से जुड़ा हुआ नया नोटिफिकेशन जारी किया गया है। ऑफिशियल वेबसाइट rpsc.rajasthan.gov.in पे आप आएंगे तो यहाँ recruitment एडवर्टाइजमेंट दिखाई देगा, इस पे क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से ये पेज अपने सामने ओपन हो रहा है। संस्कृत एजुकेशन डिपार्टमेंट की तरफ से अलग-अलग सब्जेक्ट्स के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। एडवर्टाइजमेंट नंबर तीन बटे दो हजार बाईस तेईस है। हम ये जो ये लिंक दिया गया है, जैसे ही इस पे क्लिक करते हैं ये डिटेल नोटिफिकेशन अपने सामने डाउनलोड हो रहा है। राजस्थान लोक सेवा आयोग अजमेर की तरफ से प्राध्यापक विद्यालय लेक्चरर स्कूल pgt teachers की ये नई recruitment आई है। पदों का विवरण देखिए। हिंदी के कुल यहाँ 28 पद हैं, अंग्रेजी के 26 पद हैं, सामान्य व्याकरण के 25 पद हैं, साहित्य के 21 पद और व्याकरण के 2 पदों के लिए ये recruitment का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। इनके लिए आपके पास हिंदी और अंग्रेजी के लिए second class post graduation degree, आपके पास second class post graduation degree होनी चाहिए कम से कम 48% अंकों के साथ, और उसी के साथ साथ या तो शिक्षा शास्त्री आपने कर रखा हो या बीएड आपने कर रखी हो तो आप आवेदन कर सकते हैं। सामान्य व्याकरण, साहित्य एवं व्याकरण के लिए क्या क्वालिफिकेशन है ये देखिए। शास्त्री और equivalent traditional Sanskrit examination with Sanskrit medium and second class Acharya degree और equivalent Sanskrit medium examination in the concern subject having minimum 48% marks with Shiksha Shastri degree और इक्विलियंट। तो ये देखिए दोस्तों, ये क्वालिफिकेशन इनके लिए निर्धारित की गई है।
Pay matrix level L twelve grade pay अड़तालीस सौ, तो अच्छी खासी आपको इसमें सैलरी मिल जाएगी। आयु सीमा मिनिमम 21 मैक्सिमम 40 साल है। कैटेगरी के अकॉर्डिंग आपको अपर एज लिमिट में छूट मिलेगी। राजस्थान राज्य के अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति एवं अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के पुरुषों को 5 वर्ष की और इन सभी वर्गों की महिला उम्मीदवार को 10 वर्ष की, सामान्य अनारक्षित वर्ग की महिला को 5 वर्ष की। विवाह विच्छिन्न विवाह परित्यक्ता महिला के लिए कोई भी अधिकतम आयु सीमा नहीं है। और भी काफ़ी सारी कैटेगरीज हैं जिन्हें अपर एज लिमिट में यहाँ छूट दी जा रही है, आप ध्यान से पढ़ लीजिएगा। ऑनलाइन आपको इनके लिए आवेदन करना होगा S S O dot Rajasthan dot G O V dot in यहाँ पे जाके या R P S C dot Rajasthan dot G O V dot in यहाँ पे जाके। ऑनलाइन एप्लीकेशन का प्रोसेस 16/5/2022 से प्रारंभ हो जाएगा, जो कि 14/6/2022 रात्रि 12 बजे तक जारी रहेगा। तो दोस्तों मेन मेन सारी जानकारी आपको इस recruitment से जुड़ी हुई प्रोवाइड कराई गई है। एप्लीकेशन फीस बच गई है, ये भी देख लीजिए। सामान्य अनारक्षित वर्ग एवं राजस्थान के क्रीमी लेयर श्रेणी के अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग के आवेदकों के लिए साढ़े तीन सौ रुपये। राजस्थान के नॉन क्रीमी लेयर श्रेणी के अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग एवं आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग ईडब्ल्यूएस के आवेदकों के लिए दो सौ पचास रुपये। निःशक्तजन राजस्थान के अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति वर्ग तथा जिनकी पारिवारिक आय ढाई लाख से कम है के आवेदकों के लिए एक सौ पचास रुपये। टीएसपी क्षेत्र के अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति एवं बारह जिले के समस्त तहसीलों के शहर या आदिम जाति के आवेदकों के लिए एक सौ पचास रुपये। हाँ जी दोस्तों, ये एप्लीकेशन फीस इनके लिए निर्धारित की गई है। तो ठीक है दोस्तों, मेन मेन सारी जानकारी बिल्कुल शॉर्ट में आपको इस recruitment से जुड़ी हुई वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड कराई गई। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करें। तो ठीक है, आज अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।